हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब channel LWD Job में। बिल्कुल Permanent शिक्षक भर्ती का नया विज्ञापन जारी किया गया है 20 अगस्त 2024 को, जिसमें वैकेंसी जो है प्राइमरी और अपर प्राइमरी टीचर्स की है। नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है वो देखेंगे। यहाँ पर जो है डीएड वाले, बीएलएड वाले, बीटीसी, बीएसटीसी, बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं। अलग-अलग सब्जेक्ट में वैकेंसी रहेगी। बाकी जो है देख लेंगे नोटिफिकेशन में कैसे अप्लाई करना है। सभी राज्यों के कैंडिडेट यहाँ पर जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की यदि हम बात करें तो प्राइमरी और upper primary school teacher group B non gazetted vacancy जो है six CPC level six as per seven CPC के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। लगभग जो है forty eight thousand, fifty thousand तक जो है सैलरी रहने वाली है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ये vacancy. S C, S T और फीमेल कैंडिडेट कोई फीस नहीं है। इसमें जो है हिंदी मीडियम वाले कैंडिडेट, इंग्लिश मीडियम वाले कैंडिडेट, इसके अलावा अदर मीडियम जो है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। प्राइमरी टीचर, TGT, PGT की वैकेंसी है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है इसमें जो एप्लीकेशन फीस लग रही है टू हंड्रेड रुपीज़ है, जो कि जनरल कैटेगरी, EWS and OBC category के लिए रहेगी। जो भी S C, S T, person with disabilities and female candidate कोई फीस नहीं है, नो फीस। एक्स सर्विसमैन की जो फीस है वो हंड्रेड रुपीज़ रहने वाली है, ठीक है। बाकी आयु सीमा में छूट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के अकॉर्डिंग रहेगी। सैलरी भी अगर जो है जो भी इंक्रीज होगी तो समय समय पर जो है यहाँ आप देखिए order and instructions issued by the government of India from time to time. अभी primary and upper primary school teacher की जो वैकेंसी है 112 है नंबर ऑफ वैकेंसी। इसमें भी जो है अनरिजर्व कैटेगरी के 58 पदों पर वैकेंसी है, पीएच के 3 है, एससी कैटेगरी 16 है, एसटी कैटेगरी 8 वैकेंसी है एंड ओबीसी कैटेगरी 30 वैकेंसी है। एज 30 साल है, आयु सीमा में छूट जो है वो बिल्कुल रहेगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के अकॉर्डिंग। सैलरी जो है ये देख, यहाँ पर देखें ग्रुप बी की पोस्ट है, सैलरी जो है आपकी 48,000 से अधिक रहेगी लेवल 6 एज पर 7 सीपीसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। Education and other qualification class 1 to 5 के लिए ट्वेल्थ 50% मार्क्स के साथ में, और आपने किसी भी राज्य से डिप्लोमा किया है एलिमेंट्री एजुकेशन में, आपके राज्य में जिस भी नाम से जाना जाता हो, चाहे वह बीटीसी कहलाता है, बीएसटीसी, डीएलएड, बीएलएड, जो भी आपने किया है, तो इसमें वन टू फाइव के टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं आप। यहाँ पर स्पेशल एजुकेशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने दो साल का डिप्लोमा किया है सीनियर सेकेंडरी ट्वेल्थ के साथ में। साथ में जो है यहाँ पर teacher eligibility TET, teacher eligibility test, TET आपका क्वालिफाई होना ज़रूरी है, ठीक है। ctet हो सकता है, आपके राज्य का टेट हो सकता है। क्लास सिक्स टू एट्थ के लिए ग्रेजुएशन, बीए, बीएससी या बीकॉम वाले दो साल का जो है एलिमेंट्री एजुकेशन, इसमें भी जो है बीटीसी, बीएसटीसी, डीएलएड, बीएलएड वाले और बीएड वाले दोनों अप्लाई कर सकते हैं सिक्स टू एट्थ के लिए, ठीक है। बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने एक साल का बीएड किया है ग्रेजुएशन के साथ में। बीटीसी, बीएसटीसी, डीएलएड, बीएलएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने चार साल का किया है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बीए, बीए, बीएड वाले, बीएससी, बीएड, बीकॉम, बीएड वाले। लेकिन आपका जो टेट है वो भी क्वालिफाई होना चाहिए। इसमें टेट पेपर टू जो है सिक्स टू एट्थ क्लास के लिए रहेगा। प्राइमरी स्कूल टीचर में सभी सब्जेक्ट होते हैं, तो इसमें जो है 58 पदों पर वैकेंसी है प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए वन टू फाइव के लिए। Upper primary school teacher six to eight के लिए साइंस मैथ्स के जो हैं इकतीस पद हैं। लैंग्वेज टीचर के 12 पदों पर वैकेंसी आई है, Hindi, English, Gujarati, Marathi. Social studies के लिए 11 पदों पर वैकेंसी है। तो यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी के 58 है वैकेंसी और टोटल जो है वो 112 पदों पर वैकेंसी है। वैकेंसी जो है वो कहाँ से आई है, जिसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। UT administration of Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu staff selection board की तरफ से ये वैकेंसी है। 20 अगस्त 2024 का जो है ये नोटिफिकेशन है। लास्ट डेट जो है 28 अगस्त 2024 है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो है यहाँ पर दिया हुआ है, बाकी आप लोगों को भी जो है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये पूरा नोटिफिकेशन जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले ज़रूर पढ़ेंगे। अब आप यहाँ पर देखें, ये जो एडवर्टीज़मेंट है डिटेल में पहले भी जारी हुई थी 9 जनवरी 2024 को, जिसमें 29 जनवरी तक आप आवेदन कर सकते थे। जिन्होंने 9 जनवरी से लेकर 29 जनवरी के बीच में आवेदन किया था वो तो आवेदन ना करें, अभी एग्ज़ाम इसमें नहीं हुआ है। बाकी जिन्होंने अभी तक जो है जिनको पता ही नहीं था, जिन्होंने कभी इसमें जो है अप्लाई नहीं किया था इन डेट के बीच में, तो वो लोग बिल्कुल अप्लाई कर दें, या फिर कोई मिस्टेक हो गई थी एप्लीकेशन फॉर्म में तो दोबारा से जो है आवेदन करने का आप लोगों को मौका मिल रहा है, ठीक है। ये जो है दोबारा से ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। इंस्ट्रक्शंस जो है कैंडिडेट के लिए वो बिल्कुल यहाँ पर लिखे गए हैं। तो जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आप लोगों को बता दी है। यहाँ पर नीचे आप लोगों को पूरा नोटिफिकेशन पढ़ना है जो कि 6 जनवरी 2024 को जारी किया गया था। इसमें आप लोगों को और भी जानकारी जो है मिल जाएगी, ठीक है। उस वक्त जो है पीजीटी, TGT, PRT सभी की वैकेंसी थी। इसमें English medium, Gujarati medium, Hindi medium, Marathi medium, language subject सभी की वैकेंसी थी, वो यही है। दोबारा से जो इसमें डेट बढ़ा दी गई है, बस इतना ही किया है। तो जिन्होंने पहले अप्लाई नहीं किया था वो अप्लाई कर देंगे, ठीक है। आप किसी भी मीडियम से पढ़े हैं, बस एक एग्ज़ाम आपको निकालना है और ये Permanent vacancy है, ठीक है। उस वक्त जो है 12 जनवरी 2024 जो है वो लास्ट डेट थी। तो सबसे ऊपर जो है यहाँ पर लिख दिया है, देखिए extended up to 28 August 2024 up to 5 PM। 28 अगस्त 2024 5 बजे तक जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को दे दिया जाएगा, आप गूगल पे सर्च भी कर सकते हैं, daman dot N I C dot in. ये ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही आएंगे, नोटिस बोर्ड में सबसे ऊपर आप लोगों को लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो है दोबारा से डाला गया है, तो वो आप देख सकते हैं, ठीक है। पुराना नोटिफिकेशन भी जो है इसी के अंदर अटैच्ड किया गया है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.